BTN News के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
बिहार विधानसभा आम निर्वाचन 2020 मतगणना परिणाम आया, लेकिन एक मतगणना और बाकी, और वो बिहार विधान परिषद चुनाव का। ईवीएम से नहीं, बैलेट बॉक्स में, और यहाँ 16 मतदाता 16 उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला होना है। गुरुवार को 13 शिक्षक उम्मीदवार भी हैं, 29 उम्मीदवारों का के भाग्य का फैसला 8 बजे सुबह मतगणना शुरू होगी सीएम आर्ट कॉलेज में। मालूम रहे कि बिहार विधानसभा आम निर्वाचन से के बीच 22 अक्टूबर को वोट डाले गए थे और वरीयता क्रम में 16 उम्मीदवारों में स्नातक उम्मीदवारों ने मुहर लगा दिया है, क्रमांक दे दिया है और जिनका किस्मत, राजनीतिक किस्मत इस बैलेट बॉक्स में बंद है। सीएम आर्ट कॉलेज को मतगणना वज्रगृह बनाया गया है, जहां 22 तारीख की शाम से सुरक्षा बल की तैनाती है और अब वोटों की गिनती होगी। प्रमंडलीय आयुक्त प्रमंडलीय आयुक्त मयंक बड़बड़े इसके निर्वाचन पदाधिकारी होते हैं। देखिए कि जिला पदाधिकारी ने भी उस समय स्थिति का जायजा लिया, मतदान भी किया और ये चार जिले हैं इसमें, दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर और बेगूसराय, और तेरह उम्मीदवार है शिक्षक निर्वाचन में। तो ये 16 और 13 29 उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला होगा और इसमें वरीयता क्रम देखा जाता है, यानी कुल मतों की जो गिरे हैं उसका 50 प्रतिशत प्लस एक मत लाना जरूरी है विजेता के लिए। और अगर पहले राउंड में यह क्रम नहीं होता है तो दूसरा पसंद, और दूसरे राउंड में भी नहीं होगा तो तीसरा और क्रमवार चौथा, पांचवा पसंद करके आपको कुल गिरे मतों का 50 प्रतिशत प्लस एक वोट लाना है। जो 16 उम्मीदवार हैं दरभंगा स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से, वे लगातार उन्होंने जनसंपर्क किया, कम समय मिला कोरोना काल में जनसंपर्क, और यथासंभव इन लोगों ने मतदाताओं से वोट माले मांगे। स्नातक मतदाता होते हैं इसमें। जिन उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला होना है उसमें बता दें आपको, अनिल कुमार झा ये राष्ट्रीय जनता दल के हैं, अंजनी कुमार सिंह भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के, दिलीप कुमार चौधरी जो निवर्तमान विधान पार्षद हैं जनता दल यूनाइटेड के, संजय कुमार मिश्रा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, इसके अलावा निर्दलीय रूप में अरविंद कुमार सिंह, कृष्ण मोहन चौधरी, डॉक्टर मोहम्मद महताब आलम, प्रमोद कुमार, मुनेश्वर यादव, मुनिंद्र प्रसाद यादव, मोहम्मद इमामुल हक, रजनीकांत पाठक, रामनंदन सिंह, शंभू कुमार झा, सर्वेश कुमार और सिकंदर राय। तो ये 16 उम्मीदवार है यहाँ। शिक्षक निर्वाचन की बात करें तो शिक्षक निर्वाचन में तेरह उम्मीदवार हैं कुल इस, इसमें जिनके वोटों की गिनती का काम होगा। इन तेरह उम्मीदवारों में अरुण कुमार है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, डॉक्टर मदन मोहन झा है जो निवर्तमान विधान पार्षद हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, रामदेव राय भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के, सुरेश प्रसाद राय भारतीय जनता पार्टी के, अनिल कुमार चौधरी निर्दलीय, जयशंकर झा, मोहम्मद डॉक्टर मुख्तार अहमद, दयानिधि प्रसाद राय, नीलम कुमारी, मोहित ठाकुर, रविशंकर भगत, राम बाबू शाह और विनोद कुमार सिंह निर्दलीय रूप से इस मैदान में हैं, जिनके वोटों की गिनती का काम गुरुवार की सुबह कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच सीएमआर कॉलेज में प्रारंभ होगा।
बीमार नहीं रहा लाचार, हो रहा मुफ्त उपचार। हड्डी नस रोग से संबंधित गंभीर बीमारियों का मुफ्त में इलाज। इंतजार किसका? जाएं सर्राफ ऑर्थो एवं स्पाइन सेंटर और दर्ज कराएं प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में अपना नाम। विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य सुविधाओं का उठाएं लाभ। आधुनिक ऑर्थोपेडिक सुविधा, आर्थोस्कोपी, स्पाइन सर्जरी, फ्रैक्चर का अत्याधुनिक इलाज। Doctor S N Sarraf, doctor Abhishek K Sarraf, रीढ़ हड्डी एवं नस रोग विशेषज्ञ डॉक्टर प्रियंका बी सर्राफ, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ, डीएमसीएच के सामने Laheriasarai।
Global health care and diabetes research centre, जो बिहार में पहला अंतर्राष्ट्रीय तकनीक एवं आधुनिक सुविधाओं से लैस सुपर स्पेशलिटी डायबिटीज केंद्र है, जहां एक छत के नीचे डायबिटीज से संबंधित सारी सुविधाएं मौजूद हैं, जैसे कि diabetes heart care, diabetes eye care, diabetes neuro care, diabetes foot care, diabetes pharmacy और डायबिटीज प्रयोगशाला।
पता जीसस एंड मैरी स्कूल के पास, रहमगंज, दरभंगा, बिहार।
बिहार विधानसभा आम निर्वाचन, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सरकार बननी तय और दरभंगा ने राजग को दिल खोल कर दिया। दस में से नौ सीट और एक सीट जो जदयू की जहां से हार हुई, वहां से राजद के ललित कुमार यादव लगभग 2200 वोट से जीते, लेकिन यहां लोजपा ने सेंधमारी की। जहां एक ओर जो मीडिया का सर्वे था, चुनावी सर्वे, एग्जिट पोल, वो ध्वस्त और धराशायी होता दिखा और सर्वे दिखाने वाले मीडिया कर्मी अपने सर्वे की रिपोर्ट को दबाते रहे, छुपाते रहे। दरभंगा जिले में सबसे ज्यादा अगर पूरे बिहार में बात करें तो 10 में से 9 सीट 90 प्रतिशत, और ये प्रतिशत सिर्फ पश्चिम चंपारण में और दरभंगा जिले में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सरकार बनने में सहायक। 78 कुशेश्वर स्थान की बात करें हम, कुशेश्वर स्थान से शशिभूषण हजारी ने बाजी मार ली है। शशिभूषण हजारी वहाँ से विधायक हुए हैं और लगातार वे चुने गए। पहले भी वे निवर्तमान थे। उन्होंने कांग्रेस के डॉक्टर अशोक कुमार को हराया। शशिभूषण हजारी को तिरपन हजार नौ सौ बावन वोट मिले तो अशोक कुमार को छियालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर वोट मिले। यहाँ से लोजपा के उम्मीदवार भी थे, लेकिन ये हरा नहीं पाए। तेरह हजार तीन सौ तैंतालीस वोट लोजपा की पूनम कुमारी को आया। तो ये फिर जहाँ था कई जगह लोजपा के प्रत्याशी के कारण राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की हार हुई, लेकिन यहाँ असर नहीं दिखा। पप्पू यादव की पार्टी जन अधिकार पार्टी के लोकतांत्रिक के मुरारी पासवान भी यहाँ खड़े थे, लेकिन 1804 वोट लाकर सिमट गए। कुल 15 उम्मीदवारों में अंततः शशिभूषण हजारी ने बाजी मार ली, चुनाव जीत गए और लोजपा प्रत्याशी ने परेशान तो जरूर किया, लेकिन जीत की राह में वे बाधक नहीं बन सके शशिभूषण हजारी के।
क्षेत्र के जनता को देता हूँ और विश्वास दिलाता हूँ कि जिस विश्वास के साथ मुझे जिताने का वहाँ का लोगों ने काम किया है, मैं उनके विश्वास पर खरा उतरने का काम करूँगा। कार्यकर्ता था, शुरू से ही उनमें उत्साह था। आदरणीय नरेंद्र मोदी मोदी जी और माननीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में पूरे बिहार में और खास करके दरभंगा में तो एनडीए का लहर ही बह रहा था और जो साबित करके दिखा दिया, जो 10 का 10 में से 9 सीट जो है सो एनडीए के पक्ष में आया है। इसी से आप समझ सकते हैं कि लोगों में कितना उत्साह था।
कितने वोटों से आपने जीता और किनको हराया?
मैं सात हजार तीन सौ छिहत्तर मतों से डॉक्टर अशोक कुमार, जो रोसड़ा के माननीय विधायक हैं, और उन्हीं को मैं चुनाव हराया हूं और लगातार इससे पहले भी मैं उन्हीं को हरा कर विधायक।
उनासी गौड़ा बौराम, गौड़ा बौराम यह सीट है जहां से मदन सहनी विधायक हुए थे, उनका क्षेत्र बदला और यह सीट भाजपा के खाते में। और यहां से सुनील कुमार सिंह जो दिवंगत विधान पार्षद से उनके पुत्र वधु स्वर्णा सिंह को यह सीट दी गई, वीआईपी के खाते में यह सीट गया और उसने बाजी मार ली। यहां से भी लोजपा प्रत्याशी खड़े थे राजीव कुमार ठाकुर, 9111 वोट लाए, उसके बाद भी स्वर्णा सिंह जीत गई। अफजल अली खान जो राजद प्रत्याशी थे इक्यावन हजार नौ सौ सत्तर वोट लाए, लेकिन स्वर्णा सिंह के उनसठ हजार चार सौ नवासी वोटों से वे पीछे छूट गए। यहां से जाप के उम्मीदवार बिशंबर यादव भी थे, वे चार अंक में नहीं पहुंचे, पांच सौ संतानवे पर रुक गए। जबकि प्लूरल्स पार्टी जिसने बिहार के मुख्यमंत्री सीट पर दावा ठोका था, उनके उसके उम्मीदवार कमलेश राय 635 वोट लाकर ही ठिठक गए। चार अंकों में पहुंचने वाली पार्टी में मोहम्मद निर्दलीय मोहम्मद इसराफील एक, एक हजार नौ सौ चौवालीस वोट रहे, जबकि पूर्व विधायक यहाँ डॉक्टर इजहार अहमद निर्दलीय थे, पाँच हजार चार।
वोट पर रुक गए। चार अंकों में पहुँचने वाले में सरोज कुमार चौधरी एक हज़ार छह सौ पचासी वोट, अजय यादव एक हज़ार एक सौ पचहत्तर वोट और तमन्ना खान को 1018 वोट मिला। यहाँ सबसे ज़्यादा 24 उम्मीदवार चुनाव मैदान में थे जो वहाँ से अपनी किस्मत आजमा रहे थे। दरभंगा के बेनीपुर से जदयू के खाते में मिली इस सीट पर विनय कुमार चौधरी, जो जदयू के जिला अध्यक्ष थे और वो पत्रकारिता भी करते हैं, प्रोफेसर भी हैं, उस पर जदयू ने दांव खेला। उनका घर हनुमान नगर में है, उन्हें वहां भेजा, लेकिन विनय कुमार विनय कुमार चौधरी ने पार्टी को निराश नहीं किया और उन्होंने जीत हासिल की। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी कांग्रेस के मिथिलेश चौधरी को पराजित कर दिया और इस तरह से वे वहां से जदयू के विधायक निर्वाचित हुए। बेनीपुर में विनय कुमार चौधरी को इकसठ हजार चार सौ सोलह मत मिला, जबकि मिथिलेश कुमार चौधरी चौवन हजार आठ सौ छब्बीस पर रुक गए। यहां से लोजपा के प्रत्याशी थे कमलराम विनोद झा, सत्रह हजार छह सौ सोलह वोट लाए, लेकिन विनय कुमार चौधरी की जीत में वे बाधक नहीं बन सके। यहाँ से जाप के प्रत्याशी भी राजेश कुमार मिश्रा, जो पप्पू यादव की पार्टी है, एक हजार पाँच सौ छिहत्तर वोट पर रुक गए, जबकि राजीव कुमार राजीव कुमार चार हजार छह सौ इकतालीस वोट ला, ला सके। राजीव कुमार मिथिलेश कुमार चौधरी के बाद राजीव कुमार राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे और उन्होंने चौंकाने वाला 4641 वोट लाया। इसके अलावा निर्दलीय सगुनी राय को तीन हजार बिरासी वोट, संजीत कुमार को तीन हजार सात सौ इकतालीस वोट और राम कुमार झा को छह हजार दो सौ इक्कीस वोट मिला। नथनी राम ये भी यहाँ से चुनाव लड़ रहे थे, एक हजार नौ सौ उनतीस वोट। तो ये चार अंक में पहुंचने वाले यहाँ से प्रत्याशी थे जो जाप के एक हजार पाँच सौ छिहत्तर छिहत्तर वोट लाने वाले राजेश कुमार मिश्रा से आगे रहे।
मूल रूप से भ्रष्टाचारी का जो गिरोह था उसके खिलाफ ये संघर्ष था, जो खुद भ्रष्टाचार में हर समय लिप्त रहा, जभी तक आज तक वो बाहर से आकर के यहाँ पर भ्रष्टाचार को प्रश्रय दिया और वो चला था मुझे हराने के लिए। जनता ने उसे सबक सिखा दिया, एक बार भेज दिया धनबाद, फिर यहाँ आ गया। फिर उनके लिए ये मैसेज है कि वह बोरिया बिस्तर यहाँ से बांध कर ले दें। अब उनके लिए उनको यहाँ पर अब दरभंगा का बेटा यहाँ लड़ेगा, दरभंगा के बाहर वाले के लिए उसकी जगह नहीं है।
इक्यासी अलीनगर अलीनगर विधानसभा क्षेत्र यह भी वीआईपी के खाते में गया। यहाँ से तेरह उम्मीदवार चुनाव मैदान में थे। यहाँ से भी लोजपा के राजकुमार झा चुनाव मैदान में थे, लेकिन वीआईपी के चुनाव चिन्ह पर लड़ रहे मिश्री लाल यादव, जो भाजपा से 2015 में भी प्रत्याशी थे, अब्दुल बारी सिद्दीकी से हार गए थे। इस बार अब्दुल बारी सिद्दीकी ने अपना क्षेत्र बदला, राजद से विनोद मिश्र को टिकट मिला, उनसे इकसठ हजार इकसठ हजार बिरासी वोट लाकर राजद के विनोद मिश्र के संतावन हजार नौ सौ इक्यासी के मुकाबले विजयी हुए। लोजपा से लड़ने वाले राजकुमार झा भी मिश्री लाल यादव की राह रोक नहीं पाए, 8,850 वोट लाकर ठिठक गए। इसके अलावा फरहान आलम, ये लोकतांत्रिक जनशक्ति पार्टी के थे, ये भी चुनाव लड़ रहे थे, 1275 वोट लाए। जाप के संजय कुमार सिंह ने यहाँ जरूर 9,737 वोट लाकर लोगों को चौंका दिया। चार अंक में पहुँचने वाले वहाँ बहुत उम्मीदवार थे, जिनमें फकीरा पासवान चार हजार चार सौ अड़सठ, नसीर आजम सिद्दीकी को 2413, शंभू मिश्र को 2178, नसीर नवाब को 1576, मोहम्मद जमीर को 1705 और राजपाल झा को एक हजार सतासी। यहाँ बहुत मतों का बंटवारा हुआ बावजूद, और सुलेखा देवी को 1938, लेकिन उसके बावजूद मिश्री लाल यादव बाजी मारने में सफल रहे।
से अब्दुल बारी सिद्दीकी जो वहाँ जमे हुए थे, उनका जो साम्राज्य बना हुआ था, एक छत्र लोगों के साथ जो भेदभाव बरत रहे थे, विकास में जो पक्षपात कर रहे थे, इसलिए लोगों में काफी थी जो एक तरह से मुझे आज़ादी मिलनी चाहिए, वो आज़ादी नहीं मिल रही थी।
क्या लगता है एमओआई समीकरण आपने अलीनगर में तोड़ा है, जिसे कहा था कि तेजस्वी को लेकर
अरे भैया, ये मोबाइल समीकरण नहीं, मैं बता रहा हूँ सारे समीकरण ध्वस्त हो गए। सारे समीकरण ध्वस्त हो गए, माई समीकरण ही नहीं ध्वस्त हुआ, सारे समीकरण ध्वस्त हुए। और इसलिए ध्वस्त हुआ जो लोग वहां चाहते थे पिछली बार से ही जो मिश्री लाल यादव हमारा विधायक हो।
आपने ये भी देखा होगा अलीनगर में लगातार इस बात की चर्चा थी कि बाहरी हटाओ, लोकल लाओ, इस तरह की चर्चा लगातार वहां से चले।
आप एक बात ये, ये मतलब जो प्रतिद्वंदी था, महागठबंधन के उम्मीदवार थे जो बहुत दिनों से जमे हुए थे, वो अपने बचाव के लिए ये नारा दे रहे थे और जनता कहती थी जो हम मिश्री लाल चाहिए, और वो कहते थे जो बाहरी भगाओ। ये बात वो नारा लगा रहा था। जनता आज इस बात का प्रमाण दिया है जो हमें मिश्री लाल चाहिए, और वो चाहते थे जो आपस में तोड़ के फोड़ के, आज वो देखे हैं कि नहीं उनका उम्मीदवार कहा है जो हम बासठ हजार वोट हमको मतलब ब्राह्मण का है और हमने इस काम में सफल हो गया जो ब्राह्मण के वोट को तोड़ दिया, फाड़ दिया, चीर दिया। हम कहते हैं जब न वो ब्राह्मण को चीर सका न फाड़ सका, और केवटी की जनता उनको वकात का पता चला दिया जो हम क्या हैं।
क्या लगता है कि केवटी में आप।
और दरभंगा ग्रामीण बेरासी का जहां कांटे के मुकाबले में ललित यादव छठी बार यहां से विधायक निर्वाचित हुए। उन्नीस सौ पंचानवे से जब मनीगाछी विधानसभा क्षेत्र था, मदन मोहन झा को, जो अभी कांग्रेस से गठबंधन है, उन्होंने पराजित कर जीत हासिल की थी। उन्नीस सौ पंचानवे से लगातार 2000 में वे चुनाव जीते। 2005 के फरवरी में एक ऐसा समय था जब प्रभाकर चौधरी से वे हार गए, लेकिन वह विधानसभा ज़्यादा दिन तक नहीं चला और प्रभाकर चौधरी सात महीने तक ही विधायक रहे। नवंबर महीने में चुनाव हुआ, ललित यादव ने वह सीट छीन ली। 2005 में जीते, 2010 में भी वे जीते, 2015 में भी जीते और 2020 में कांटे के मुकाबले में उन्होंने उस समय अपनी ही पार्टी में रहने वाले फराज फातमी को 2200 मतों से हराकर जीत हासिल कर ली और राजद का सफाया होने से एक तरह से यहां से बचा लिया। राजद जिसे मात्र एक सीट मिला दरभंगा ग्रामीण, ललित यादव ने इज्जत रखी, राष्ट्रीय जनता दल कहें या फिर महागठबंधन। सात उम्मीदवार सबसे कम उम्मीदवार थे। यहां ललित कुमार यादव को चौंसठ हजार नौ सौ उनतीस वोट मिले, जबकि फराज फातमी जो क्योटी से विधायक थे राजद के, पार्टी बदलकर क्षेत्र बदलकर आए दरभंगा ग्रामीण बासठ हजार सात सौ अठासी पर रुक गए। लेकिन यहां से भाजपा के बागी प्रत्याशी प्रदीप कुमार ठाकुर लोजपा के बैनर पर चुनाव लड़कर सत्रह हजार छह सौ पाँच वोट लाए। सूत्र बताते हैं कि इन्होंने एक मदद कर दी जदयू को ये सीट जीतने में, हारने में, और अंततः राजद ने एक सीट जो हासिल किया उसमें बहुत बड़ा योगदान रहा प्रदीप कुमार ठाकुर का, जो सत्रह हजार छह सौ पाँच वोट लाकर उन्होंने समीकरण ही बदल दिया और अंततः ललित कुमार यादव यहां से विजयी हुए।
देखिए, अभी तो हम काउंटिंग हॉल से निकले हैं, पूरी हमको बिहार का कोई जानकारी है न, न जिला की जानकारी है। अभी जो सुने हैं आप लोग बताएं, आपका जो आप लोगों के द्वारा जो सुने हैं वही सुने हैं। अब जो भी स्थिति हुई है, कल तक तो हम लोग महागठबंधन की सरकार बन रही थी और दरभंगा में भी करीब 10 में 10 सीट महागठबंधन की जीत हो रही थी। अब आज क्या परिस्थिति हुई है काउंटिंग में, क्या हम लोग समीक्षा करेंगे, समीक्षा उपरांत कुछ हम बता पाएंगे जो कहाँ हम लोगों से चूक हुई है या क्या बात है असलियत, उसको हम लोग बताएंगे।
ग्रामीण से आप विन कर गए हैं, उसके बारे में क्या कहेंगे?
हम दरभंगा ग्रामीण जनता, महान जनता को हम बहुत बहुत बधाई देते हैं कि हम पर छठी बार विश्वास किए हैं और कम से कम एक युग हो जाता है जितनी बार हम पर विश्वास किए हैं। तो हम सभी वर्ग, सभी समुदाय और सभी धर्म को लेके चले भी हैं, पहले भी, आज भी चलेंगे और सबों का विकास हम ध्यान में रख के जिस कोने में विकास की गति नहीं पहुंची है, जिस कोने में विकास से वंचित रह गई, तो वहाँ हम विकास के काम करेंगे।
जीत के लिए जो वोटों का अंतर है और मर्तबा से काफ़ी कम है, इस पर क्या कहेंगे?
वो भी हम समीक्षा करेंगे। अभी तो हम देखें केवल सर्टिफिकेट हासिल हुआ इक्कीस सौ एक से एक सौ एक, हाँ। लेकिन अब उसको हम समीक्षा करेंगे किन कारण से हुआ है कहाँ हुआ है सब समीक्षा उपरांत ही इस पर हम कुछ बता।
दरभंगा शहर में सबसे चर्चित सीट और लगातार लोगों की उत्सुकता तिरासी दरभंगा शहरी विधानसभा क्षेत्र से यहाँ से पांचवी बार संजय सरावगी विधायक बने। संजय सरावगी जिन्होंने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से अपनी राजनीति शुरू की और 2005 में भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें टिकट दिया। उस समय उनके दावे जो दावेदार थे टिकट के, वे पूर्व विधायक शिवनाथ वर्मा और भाजपा के कद्दावर नेता सत्यनारायण गामी। लेकिन इन दोनों से अलग हटकर संजय सरावगी ने अंततः टिकट लेने में कामयाबी हासिल की और सत्यनारायण गामी बागी बनकर लोजपा के टिकट पर आए। लेकिन पहली बार निर्दलीय से हारने के बाद दूसरी बार कुछ प्रभाव नहीं दिखा पाए और संजय सरावगी ने तत्कालीन राजद प्रत्याशी मुमताज अंसारी को शिकस्त देकर पहली बार फरवरी 2005 में विधायक बने। लेकिन विधानसभा भंग होने के कारण यह सात आठ महीने बाद ही रुक गया और नवंबर में चुनाव हुआ और यह सीट कांग्रेस के हिस्से में चला गया और उस समय मनीगाछी से अपनी किस्मत आजमाने वाले मदन मोहन झा को कांग्रेस गठबंधन ने यहाँ चुनाव में उतारा, लेकिन संजय सरावगी ने उन्हें भी शिकस्त दे दिया और चुनाव में जीत हासिल की। वक्त बदला, समय बदला, पाँच साल बदला, 2010 का आया, नीतीश कुमार का परचम लहर पे था और उस लहर में 2010 में भी कई विरोध के बावजूद संजय सरावगी ने अंततः टिकट हासिल किया। इस बार उनका मुकाबला 2000 से 2005 तक विधायक रहने वाले राजद के सुल्तान अहमद अंसारी से था। सत्ताईस हजार मतों से शिकस्त देकर संजय सरावगी तीसरी बार दरभंगा शहर के विधायक बने। 2010 में टिकट के प्रबल दावेदार में उस समय दिवंगत हुए सत्यनारायण गामी के भाई भाजपा के जिला अध्यक्ष रहने वाले अमरनाथ गामी भी थे। काफी जद्दोजहद के बाद अंततः अमरनाथ गामी को हायाघाट से भाजपा का टिकट दिया गया। अमरनाथ गामी वहां से विधायक हुए और संजय सरावगी दरभंगा शहरी क्षेत्र से विधायक हुए। भारतीय जनता पार्टी में दोनों साथ साथ थे और 2014 में ऐसी स्थिति आई जब नीतीश कुमार का मोह भंग हुआ, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने और गठबंधन टूटा। उस समय भी अमरनाथ गामी के जदयू और राजद के महागठबंधन में शहर से लड़ने की बात थी, लेकिन अंततः यह सीट राजद के हिस्से में गया। यहां से पूर्व महापौर ओम प्रकाश खेरिया को टिकट दिया गया और अमरनाथ गामी पार्टी बदलकर जदयू के टिकट पर हायाघाट से चुनाव मैदान में थे। चुनाव हुआ दरभंगा ज़िले के 10 विधानसभा क्षेत्र में सबसे ज़्यादा वोट से जीत हासिल कर अमरनाथ गामी दूसरी बार हायाघाट के विधायक बने। यहाँ से राजद के टिकट पर लड़ने वाले ओम प्रकाश खेरिया सत्तर हज़ार वोट लाकर भी चुनाव हार गए, क्योंकि भाजपा प्रत्याशी संजय सरावगी को सतहत्तर हज़ार से अधिक लोगों ने वोट देकर जिता दिया और अंततः सात हज़ार वोटों से उन्होंने जीत हासिल कर ली। उस समय भारत पुनः दो साल के बाद 2017 में जदयू और भाजपा का गठबंधन हुआ और अंततः इस बार अंतिम क्षणों में अमरनाथ गामी ने पुनः पार्टी बदला और हायाघाट या शहर इस चर्चा के साथ उन्होंने राजद को ज्वाइन किया। दरभंगा शहर भी आए। अपने बयान में उन्होंने कहा कि एक मेरा जन्मभूमि, दूसरा कर्म भूमि और अंततः जन्मभूमि को उन्होंने चुना, यहाँ से टिकट लिया। कड़े संघर्ष में, कांटे की टक्कर में चुनाव हुआ। दोनों के दावे के बीच अंततः मतगणना के बाद जैसे ही चुनाव मतगणना शुरू हुई, पोस्टल बैलेट को छोड़ दें तो अमरनाथ गामी कंसी से लगातार पीछे होते चले गए और दरभंगा शहर में प्रवेश के बाद भी वे उन्नीस हज़ार से पीछे हो गए। बूथ संख्या डेढ़ सौ के आसपास से अमरनाथ गामी ने काफी मेकअप किया। 200 तक पहुँचते पहुँचते मामला 8000 तक गया, लेकिन अंततः जब लहरियासराय और पंडासराय की ओर फिर वोटों की गिनती अंत हुई तो फासला 10,800 से ज्यादा था। अमरनाथ गामी को कुल तिहत्तर हजार पाँच सौ पाँच वोट मिला, जबकि संजय सरावगी को चौरासी हजार एक सौ चौवालीस वोट मिला। मामले को त्रिकोणीय में लगातार दावा देने वाले शंकर कुमार झा निर्दलीय को दो हजार सात सौ संतावन मतों से संतोष करना पड़ा, जबकि जनता पार्टी के सिंबल पर लड़ रहे सुजीत कुमार चौधरी को चौंकाने वाला दो हजार तिरानवे वोट मिला। यही नहीं, निर्दलीय लड़ने वाले महेंद्र लाल दास ने दो हजार एक सौ बावन वोट और मिथिलेश चंद्र सहनी ने एक हजार तीन सौ अड़तालीस वोट लाकर सबको चौंका दिया। यहाँ से जाप के उम्मीदवार सियाराम पासवान भी थे, जो किसी तरह चार अंक में पहुँचे, 1045 पर वे रुक गए। इसके अलावा इन सब की बात करें तो एसडीपीआई के प्रत्याशी नूरुद्दीन जंगी भी चार अंक में नहीं पहुँच पाए, 523 पर रुक गए। अमजद खान 710 पर ठहर गए, पिंटू खां 135 पर बिल्कुल नीचे रह गए, महेंद्र पासवान को छियानवे, मुजाहिद को एक सौ संतावन, राजकुमार महतो को एक सौ उन्नीस, रोशेंद्र कुमार को एक सौ उनसठ, लाल बाबू महतो को एक सौ सत्रह, संजय कुमार राय को दो सौ संतोष कुमार पूर्वे को 238 और संजय कुमार झा को 170 वोट मिला। एकमात्र महिला प्रत्याशी विजयश्री प्रसाद 212 पर रुक गई। यहाँ सबसे कम 170 लोगों ने नोटा पर बटन दबाया और अंततः साढ़े दस हजार से अधिक मतों से संजय सरावगी पांचवी बार यहाँ से विधायक बने।
दिया जो भी छूटे हुए काम है उसको हम लोग पूरा करेंगे और जनता ने जो अपेक्षाएँ और आकांक्षाएँ मन में सजो के मुझे आशीर्वाद दिया है, वह अपेक्षाएँ और आकांक्षाएँ पर हम लोग खरा उतरेंगे।
चौरासी हायाघाट हायाघाट विधानसभा क्षेत्र जदयू के खाते में था, लेकिन अमरनाथ गामी के पाला बदलने से यह भाजपा के खाते में चला गया और यहाँ से भाजपा ने अपने प्रत्याशी के रूप में रामचंद्र प्रसाद को चुनाव मैदान में उतारा और बहादुरपुर से विधायक रहने वाले लालू यादव के खास कहे जाने वाले भोला यादव ने अपनी सीट बदलकर हायाघाट से किस्मत आजमाया, जो रास नहीं आया। भोला यादव छप्पन हजार पाँच सौ आठ वोट पर रुक गए। रामचंद्र प्रसाद छियासठ हजार नौ सौ उनतीस वोट लाकर वहां से विधायक निर्वाचित हुए। यहां से जाप के प्रत्याशी अब्दुल सलाम खां मुन्ना खां भी लगातार संघर्ष कर रहे थे, लेकिन पाँच हजार का भी आंकड़ा नहीं छू सके, चार हजार आठ सौ अठासी पर रुक गए। निर्दलीय पर लड़ रहे रविंद्रनाथ सिंह उर्फ चिंटू सिंह, जिन्हें मतदान से एक दिन दो दिन पहले गोली लगी थी, घायल थे, चार हजार पाँच सौ तिहत्तर वोट लाकर उन्होंने अपनी उपस्थिति दिखा दी। इसके अलावा चार अंक में रहने वालों में गीता देवी एक हजार सात सौ पच्चीस वोट, परमजीत कुमार एक हजार दो सौ इकतालीस वोट, जानकी नंदन चौधरी को एक हजार एक सौ बाईस वोट और रोशन नायक को एक हजार तिरानवे वोट मिले। हायाघाट से रामचंद्र प्रसाद 2010 में अमरनाथ गामी के टिकट मिलने पर बागी के रूप में खड़े हो गए थे, लेकिन उनकी वहां नहीं चली। इस बार भाजपा के टिकट पर वे वहां से विधायक निर्वाचित हुए।
हायाघाट विधानसभा के जितने भी कार्यकर्ता हैं, जितने भी वोटर हैं, मैं उनको इसका श्रेय देना चाहता हूँ। ये जीत उनकी हुई है, ये जीत उनकी है, कार्यकर्ताओं की जीत है, जनता की जीत है,
कितनी उत्साह कितनी कितनी उत्साह है समर्थकों में?
उनकी जीत है। बहुत उत्साह है, आज से नहीं बहुत दिनों से ये हायाघाट की आवाज़ थी, हायाघाट की आवाज़ थी। अरे भैया, ये हायाघाट की आवाज़ थी कि यहाँ पर स्थानीय बेटा को टिकट मिले, ये बहुत से ये हायाघाट की आवाज़।
पचासी बहादुरपुर बहादुरपुर विधानसभा क्षेत्र 2010 में मदन सहनी 1000 से कम मतों से यहाँ विधायक बने थे। हरिनंदन यादव को हराकर 2015 में महागठबंधन बनने के बाद भोला यादव की नज़र यहाँ सीट पर थी। मदन सहनी को गौरा बौराम भेज दिया गया। अलग बात है कि मदन सहनी ने वहाँ जीत हासिल कर ली, लेकिन 2020 में वे वापस बहादुरपुर आए तो उन्हें कड़ी टक्कर मिली। इस बार टक्कर मिली लोजपा के टिकट पर लड़ने वाले आर के चौधरी जो हायाघाट से लड़े थे, उन्हें बदलकर, क्षेत्र बदलकर, पार्टी बदलकर बहादुरपुर से लालटेन थमाया गया और कांटे की टक्कर में अंततः मदन सहनी जीत तो गए। यहाँ लोजपा प्रत्याशी देवेंद्र कुमार झा थे, जिन्होंने 16,873 वोट लाकर भी मदन सहनी की जीत की राह को नहीं रोक पाए। देवेंद्र कुमार झा को 16,873 वोट और बगल हनुमान नगर की रहने वाली जो प्लूरल्स पार्टी की प्रमुख थी, उनकी निकटवर्ती प्रियंका सिंह चुनाव मैदान में प्लूरल्स पार्टी पर थी, मात्र 811 वोट ही ला सकी। यहाँ से जो अन्य उम्मीदवार थे उसमें विनय कुमार सिंह 4938 वोट, बलदेव राम 3570 वोट इत्यादि लाए, लेकिन अंततः मदन सहनी ने अड़सठ हजार पाँच सौ अड़तीस वोट लाकर रमेश कुमार चौधरी के पैंसठ हजार नौ सौ नौ वोट को पार कर लगभग तीन हजार मतों से चुनाव जीत लिया। मदन सहनी खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री पाँच साल तक रहे और तीसरी बार उन्होंने बहादुरपुर से दूसरी बार जीत हासिल की है।
अंतर से एक सीट हम लोग लूज किए हैं, लेकिन नौ सीट जीते हैं। हम लोग इसको हंड्रेड परसेंट मांगते हैं और यह एनडीए की सबसे बड़ी जीत है। जितने हमारे मतदाता मालिक ने इसमें अपना मत दिया है आशीर्वाद के रूप में, सभी को हम लोग अपने एनडीए परिवार से की ओर से, अपनी ओर से धन्यवाद ज्ञापित करते हैं और सेवा भाव से हम लोग को जो मत मिले हैं और जीत मिली है, सेवा भाव से अपने विधानसभा क्षेत्र में भी काम करेंगे। दूसरे जगह भी अगर मौका मिलेगा तो दूसरे जगह भी हम लोग काम करेंगे। सभी सहयोगी हम लोग के, भारतीय जनता पार्टी, जनता दल यू के साथी, हम के साथी, वीआईपी के साथी, सभी ने सहयोग किया है।
छियासी क्योटी विधानसभा क्षेत्र, जहाँ से राजद के कई टिकट के दावेदार थे और सब पर विराम लगाकर अंततः पार्टी ने राजद के कद्दावर नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी को अलीनगर क्षेत्र बदलकर यहाँ भेजा, लेकिन मुँह की खानी पड़ी।
और क्षेत्र बदलकर बहादुरपुर से क्योटी जाने वाले भाजपा प्रत्याशी मुरारी मोहन झा वहां से विधायक निर्वाचित हुए। छिहत्तर हजार तीन सौ बहत्तर वोट लाकर अब्दुल बारी सिद्दीकी के इकहत्तर हजार दो सौ छियालीस वोट को पार कर लिया और इस तरह वे वहां से विधायक बने। यहां के जाप के प्रत्याशी समीउल्लाह खान कुछ नहीं कर पाए, 817 वोट पर ही रुक गए। प्लूरल्स के माधव कुमार चौधरी दो सौ संतावन पर ठिठक गए। योगेश रंजन को चौंकाने वाला 3304 वोट निर्दलीय को आया, लेकिन इसके अलावा कोई खास नहीं कर पाए और अंततः अब्दुल बारी सिद्दीकी को, जो लगातार उन्नीस सौ पंचानवे से पहले बहेरा, 2000 में बहेरा और 1977 में भी वे विधायक बने थे, लेकिन अगर पंचानवे से बात करें तो दो बार बहेरा से और बाद में यही क्षेत्र कटकर कुछ संशोधन कर अलीनगर हुआ। वहां से 2005 के दोनों चुनाव में, 2010 में, 2015 में ये वहां से विधायक निर्वाचित हुए, लेकिन इस बार उन्होंने क्षेत्र बदला और साथ-साथ वे पूर्व विधायक हो गए। राजद के कद्दावर नेता के रूप में जाने जाते हैं अब्दुल बारी सिद्दीकी और मुरारी मोहन झा जो बहादुरपुर से गए थे, उन्होंने पराजित कर दिया।
एनडीए के संपूर्ण कार्यकर्ताओं का और परम आदरणीय हमारे जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी का और नीतीश जी का यह कमाल था और उनके कार्यों का लोगों ने फल दिया है। जो काम माननीय नरेंद्र मोदी जी ने पिछले छह वर्षों से लगातार जनता के लिए किया है, उसी का प्रतिफल है कि इतना बड़ा फैसला मिथिलांचल में दस में नौ सीट जीतने में हम सफल हुए।
सत्तासी जाले जाले विधानसभा चर्चित में रहा कांग्रेस के मशकूर अहमद आसमानी को टिकट देकर, लेकिन अंततः कांग्रेस ने अपना स्टैंड कायम रखा। मशकूर अहमद उस्मानी के कारण कांग्रेस के अंदर भी भीतरघात और चर्चाएं थी, लेकिन अंततः कांग्रेस ने कैंडिडेट नहीं बदला। यहां से जीवेश कुमार जो दूसरी बार सत्तासी हजार तीन सौ छिहत्तर वोट लाकर मशकूर अहमद उस्मानी के पैंसठ हजार पाँच सौ अस्सी वोट को काफी अंतर से पाट दिया। यहां जाप के उम्मीदवार मात्र एक हजार नौ सौ उनचास वोट ला पाए। हाँ, भाजपा के जो रंगनाथ ठाकुर हैं वे बागी प्रत्याशी के रूप में खड़े थे, तीन हजार छियासी वोट लाकर ठिठक गए, रुक गए। बाईस हजार मतों के अंतर से जीवेश कुमार दूसरी बार जाले के विधायक बने और जो निर्दलीय प्रत्याशी थे उसमें चार अंक लाने वालों में नजीर अहमद अंसारी को 1801 वोट और महेश कुमार झा को एक हजार एक हजार आठ सौ उन्नीस वोट आया और अंततः बाईस हजार मतों से जीवेश कुमार दूसरी बार विधानसभा पहुंचे जाले विधानसभा क्षेत्र से।
एक बार चार्ज करें 80 किलोमीटर चलाएँ। I am electric I am the future. No licence no registration no insurance no pollution only Yuvraj Hero Electric. Hero Electric करे सालाना छत्तीस हज़ार रुपये से भी ज़्यादा की बचत। Easy finance available.
Hero electric की ई बाइक सैंतीस हजार से लेकर के छियानवे हजार तक नई नई मॉडल उपलब्ध है। एक बार अवश्य पधारे।
नमस्कार।
नमस्कार। युवराज हीरो इलेक्ट्रिक में आप सबका स्वागत है। Yuvraj Hero Electric Saidnagar Acme road Laheriasarai Darbhanga.
खुल गया खुल गया खुल गया। सुधा स्वीट्स एंड बेकर्स की नई दुकान Alalpatti VIP road Maruti showroom के निकट। सभी प्रकार के रसगुल्ले, मिठाई, केक के साथ ही चटपटी चाट, समोसा और बहुत सस्ते एवं किफ़ायती दामों में। हमारा साथ ग्राहकों का विश्वास, सुधा की नई शाखा जिसमें है कुछ खास। एक बार पधारें, सेवा का मौका दें। प्रोपराइटर विनोद शर्मा।
चुनावी आहट और चुनावी रास्ते के बीच हवाई जहाज उड़ा आठ तारीख को। हालाँकि मतदान उस समय तक समाप्त हो गया था, लेकिन चुनाव से पहले जो लगातार सबसे ज्यादा चर्चा थी कोसी पुल के बाद दरभंगा से हवाई अड्डा और एम्स, और इसी के साथ इसमें योगदान और श्रेय लेने की होड़ में कई नाम आए, लेकिन संजय कुमार झा, भाजपा नेता, विधान पार्षद, एक ऐसा नाम जिन्होंने एड़ी चोटी लगाई। लोकसभा चुनाव से भी पहले ऐन वक्त पर हवाई जहाज उड़ न सका और अगली तिथि तय हुई। हालाँकि कई आलोचनाओं का शिकार होने के बाद भी संजय कुमार झा अंततः इसमें लगे रहे और भले ही कोई श्रेय ले ले, लेकिन लगातार जो फ्लाइट कंपनी है और एयर इंडिया से बात कर नागरिक उड्डयन मंत्री को लाने में उनकी अहम भूमिका रही। और जब ये खाका तैयार हो गया, हवाई पट्टी तैयार हो गया, तिथि की घोषणा हो गई, तो जिम्मेवारी थी दरभंगा जिले के 10 विधानसभा क्षेत्रों में एनडीए को जीत दिलाना। लगातार नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बाद तीसरा कोई अगर क्षेत्रीय नेताओं में सबसे ज्यादा प्रचार प्रसार और जिम्मेवारी लेने का काम किया तो वे थे संजय कुमार झा, जिन्होंने जदयू के कार्यकारी अध्यक्ष अशोक चौधरी के साथ मिलकर कई सभाएँ की।
ताबड़तोड़ सभाएँ और लोगों को बताया कि विकास क्या चीज है, विकास क्या होता है, एनडीए ने क्या किया, कोसी पुल से लेकर एरोड्राम तक के जो कार्य है उसे गिनाया और अपनी योजना को बताया। इंजीनियर रह रहे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सोशल इंजीनियरिंग के प्लान को बताया और कहा कि मिथिलांचल में विकास एक दशक में ही, पंद्रह वर्षों में ही लोगों ने देखा है। बाढ़ और सुखाड़ की मार झेल रहे मिथिलांचल में अगर और विकास देखना हो तो एनडीए की सरकार को लानी होगी। और उनका यह तीर चल गया। भाजपा नेताओं ने, भाजपा उम्मीदवारों ने और तीर छाप नेताओं ने विजयी हासिल की। एक सीट लोजपा के कारण भले ही दरभंगा ग्रामीण से जदयू पीछे रह गया, लेकिन 10 में से 9 सीट देकर पूरे बिहार में सबसे ज्यादा सीट देने वाला दरभंगा जिला बना। दरभंगा जिला ही एक ऐसा जिला है पूरे बिहार में जहां से एनडीए गठबंधन को 9 सीट मिला है और अंततः विकास की बात पर लोगों ने वोट दिया, यह प्रमाणित हो गया। हवाई अड्डा और एम्स को लेकर यह सुर्खियों में रहा, कई बार आलोचनाओं का शिकार भी होना पड़ा, लेकिन अंततः एनडीए तय समय पर चुनाव से पहले टिकट की बुकिंग शुरू कर दी। पहली फ्लाइट से यहाँ के नेताओं ने उड़ान भी भरी, आलोचनाएं भी हुई, लेकिन जब वो ईवीएम खुला तो जनता ने इसे सही मानकर एनडीए की झोली में मानो सब कुछ डाल दिया। संजय कुमार झा और अशोक कुमार चौधरी, अगर हम बात करें तो पूरे दरभंगा जिला में सभी जो एनडीए के उम्मीदवार थे उसे जिताने के लिए हेलीकॉप्टर से घूमते रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली में जहां तक उनकी आवाज नहीं पहुंची, संदेश नहीं पहुंचा, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री जहां तक नहीं गए वहां की खाई को संजय कुमार झा और अशोक चौधरी ने सम्मिलित रूप से मिलकर पाटा। एक अगड़ी जाति के नेता और दूसरे दलित नेता ने अपना प्रभाव दिखाया और एनडीए को जीत में काफी सहायक बने।